नमस्का किसान भाईयों आप से का स्वागत है एक बाफ फिर से किसी एंजेडी भाई में जुस्तों बैचले कि किसान भाई आज हम धान में कल्ये बरहने के पांच बेहतरिन तरीकिक बारे में बताने जा रहे हैं जिससे आपकी धान की पौधों की बढ़वा अच्छी होगी नमबर देखने को मिलता है जिनके बाद भाई का दूसरा नमबर देखने को मिलता है बजले किसान भाई धान की उद्परम्णाने के लिए हमें कि तक निकू का पदनी की आप सकता होती है धान की नर्सरी से लेकर धान की रोपाई तकी परिखलया में आप अधिक उद्पादत लेशंते हैं पहला दुस्तों मारा पॉइंट है सही नुट्रिसियन एनिकी सही पोस्टर देना धान के कल्लोगों लेकर के धान की रोपाई के 20-30 दिन बाद कल्ले फुटने रखते हैं इस दौरान धान में अधिक पोस्टर तक्तों की ज़दत होती है इस दौरान धान की खेत में ज़्यदा पानी न रखे और परती एकर 20 किलो नैट्रोजन और 10 किलो जिंक की मातरा जरूर दे जिंक की मातरा आप धान की रोपाई के समय पर ही दे सकते हैं दौरा पोईंट है खेत को सुखा रखे धान पानी वारी फसल है इसका मतलब यह नहीं की फसल में पूरे चाह महिने पानी रखें धान की रोपाई के 20 से 50 दिनों के बाद कुछ समय के में पानी निकाल दे जिससे धान की जड़ो का धूप और आफिजन सवही से मिल पाता है और जड़ो की बढ़वा अच्छी होती है इस समय आप खर्पतवार की भी निराय कुड़ाई कर सकते हैं धान ध्यान रखे की खेतों को इतना इपसुखा ना करें जिसे मिट्टी फटने लगे खेत में हल्की नमी रहनी बहर ज़रूरी है निराय कुड़ाई आउब उबरग देने के बाद फिर से खेत में पानी भर इस तरह पॉइंट दूस्तों मेरा ये है किसान भाईयों की रुपाई के 15-20 दिनों बाद पाटा चलाएं इसके लिए आपको 10-15 फीट का बास लेकर दो बार पाटा लगा दे ऐसा करने से ध्यान होगा की जड़ों का जटका लगता है और इसे चोटी और हड़ी और हलकी ज इसे प्रयात मात्रा में जड़ों से कंदर निगलता है ऐसा करने से ध्यान के पौथों पर लगने वाले सुन्डी जैसे कीड़े भी पाने में गिरते ही मजाते हैं ध्यान रहे कि एक बाप पाटा लगाने के बाद दूसरी बाप उल्टी दिसा में पाटा लगाएं जब ही पाटा लगाएं खेत में प्रयात मात्रा में पानी होना आवस्यक है किसान भईयो हमारा चौता पॉइंट है धान में कल्ले बढ़ाने की दवा धान की रुपाई के बाद खर प्रतवार वार नासी और निराइक उड़ाई ज़री करें खपतवार के लिए चार फोर दो फोर किदर से 800 नौसलेटर पाने में मिला का खेत में पर्योग करने से खपतवार का निंतरन आची तरह से होता है हमारा पहुंचवा पॉइंट है करें धान जाइम गोल्ड का चिड़काव यह एंजाइम गोल्ड समद्रिगहां से निस्क्रासित किया गया एक ज्याविक तक निक को एक मिलीमेटर की दर से इल्टर पाने में मिलाका 500 मिलीमेटर प्रति एक कर की दर से चड़काव करें किसान सातियों आपको पतारें कि आज का जो वीडियो था पांच एच्छी सी खेती होगी आप धान के कल्ले बहुत आच्छे ग्रोथ करेंगे तो हमें उम्मीद है कि किसान भाई आप समझ गया होंगे कि धान खेतों के कल्लों को कैसे बढ़ाना है और अगर आपको वीडियो प्रावलम है कोई भी दिक्कत आती है किसान भाई यो तो मैं कर सकते हैं अब कोई सुझा हो तो कमेंट समय कीजिए किसान भाई अपने किसान जन्वेल वंदे मात्रम